हम ने देखा आज कि शेयर बाजार में जो है रेकॉर्ड हाइट अच्छ हुए, निफ्टी और सेंट्सेक्स दोनों में, बेंचमार्क इंडिसीस जो है, दोनों नहीं रेकॉर्ड हाइट अच्छ करी, हम यह भी देख़ रहे हैं कि देख्ये करने के लिए PG अधन स्वानेश आपके समय के लिए चाहते हैं कि देखिए VMM यह बोल रहे हैं कि देखिए शेर भादार जो है भारत की वो रेकॉर्ड है इसलिए टच कर रही है कि देखिए मैक्रो डेटा जो एकनोमिक डेटा आया है पिर से कुछ दिनों में जो ग्रोथ की जो प्रोजेक्शन आई है वो काफी अच्छी आई है तो इन सब की चीजों की पश्की बात करें और बाकी सारे इसलिए उटे की भाद करें यह अच्छी ब्हुत संजाया जो एकनोमिक डेटा है जो macro data है और stock market share bazaar का जो earnings companies के जो earnings आ रहे हैं वो काफी strong आ रहे है in the immediate context अभी जो जितने भी results declared हुए है काफी strong है इंडिया में credit growth all time high पे है companies के जो earnings growth, जो profit after tax, जो EBITDA जो declare हो रहे है, जो margins बताए जा रहे है, जो volume दिख रहे है वो काफी strong है, GST collection बहुत strong है, इसमें एक problem है कि yes आपने जैसे बोला various factors को लेके oil prices अगर इस rate से ज्यादा बढ़ती है तो it is a net negative क्योंकि हम importers है oil के, right और fundamentally जो globally जो data आ रहे है वो भी काफी positive confidence के साथ आ रहे है जैसे कि आपने जैसे mention किया जो US federal reserve है, expectation है कि इस साल वो भारी मात्रा में rate cut करेंगे, क्योंकि उनका growth recession में नहीं convert हुआ है, growth है, unemployment भी low है but inflation भी उनका manageable है, तो उनका expectation है कि rate cut करेंगे तो world over में dollar liquidity फिर से आएगी, इसलिए लोग equities, real estate वगएरा में invest कर रहे है, right, central banks gold में invest कर रहे है, इसलिए gold की prices rally हो रही है, gold में क्यों invest कर रहे है, central banks क्योंकि wars चल रहे दो, so geopolitical risk जो है, उनको hedge करने के लिए central banks है, हमारे RBI की तरह, वो लोग gold में invest कर रहे है, चाइना की भी actually numbers अच्छे आए है, तो वो भी, ये सारा सब चीज़े impact करती है, इंडियन शेयर बजार को भी, so China का growth अगर अच्छी आती है, तो इस पर संभावना है कि वहाँ पे भी focus जाए, जो लोग invest करते है globally, so India का जो growth है, वो बहुत strong है, क्योंकि जो economic reforms है, वो देखने को मिल रहे हैं, in terms of infrastructure, physical assets, जो create है, जो roads, ports वगेरा, internal waterways, जो देख रहे हैं, जी बिलकुल, लेकिन जो लोग घर बैठे, ये जानना चाहते हैं कि देखिए, क्या समय आ गया है, कि हम invest करें, और हम कहां पर invest करें, अब जैसे कि आपने समझाया, कि सारे ही asset classes, जो हैं, कही ना कही impact हो रहे हैं, अच्छी performance क्यों हो रही है, इनकी आपने अच्छी से समझाया, कि देखिए, तेल के दाम, सोने के दाम, और शेर बाजार में हम ये उच्छाई क्यों देख रहे हैं, लेकिन जो लोग घर बैठे, ये जानना चाहते हैं, कि देखिए, हम अपना पैसा कहां invest करें, हम कहां पर invest करें, एक्विटी मार्किट में देखें, कि बाकी आइसे क्लासे में क्या देखें, तो उनको आप क्या कहना चाहिए? उनको मैं यह कहना चाहती हूँ, यह जो है, यह investment निवेश का advice बिल्कुल नहीं है, उनको अपना खुद जानना चाहिए, कि उनका risk return expectation क्या है, उनका risk profile क्या है, उसके लिए उनको एक professional registered investment advisor का help जरूर लेना चाहिए, क्योंकि कौन सा asset class, किस condition में, bubble में है situation में, क्या valuation में trade हो रही है, यह जानकारी प्राप करने के लिए registered investment advisor के पास जाए, अपना risk profile कुछ समझे, अपना growth expectation, return expectation खुछ समझे और फिर निवेश करें, जी बिल्कुल, अपना जो है stock specific investment जो है, या फिर asset classes जो है, अगर आप specific advice चाहते हैं, तो आप बिल्कुल अपने experts को consult करें और फिर invest करें, लेकिन आने वाले समय में आपको क्या लगता है, कौनसे sectors जो है अच्छे से perform करेंगे, हम देख रहे हैं कि काफी जैसे है momentum जो है pick up पूरा है, हमने याद रखे कि देखा कि manufacturing PMI data जो आया है, हमने देखा कि World Bank का projection जो है वो भी काफी अच्छा आया है, तो अगर आप आने वाले समय में आपको क्या लगता है कि कौनसे sectors जो है outperform करेंगे भारत के लिए? देखिए आने वाले समय में long term इंडिया में सभी बहुत ही ज़्यादा bullish है, अगर आप देखोगे institutional flows जो है शेयर बाजार में, retail flows जो है, जो SIP चल रहे है, mutual funds के, वो दिन पर दिन बढ़ी जा रहे है, dip में भी अगर मान दीजी छोटा मोटा correction आ भी जाता है, तो हम देखते हैं वहाँ पर खरीदारी होती है, क्योंकि confidence बहुत ज़्यादा high है, और इंडिया में जो हुआ है, वो थोड़ा unique है, क्योंकि last 10 साल अगर आप देखोगे, 15 साल, 20 साल, उसमें consumption का बहुत बढ़ा trend था, right, so consumption से share bazar अच्छी तरफ से चल रहे थी, अभी क्या हुआ है, last 10 years में, जो reforms हुएं इंडिया में, इंडियन economy में, उसमें काफी focus किया गया है manufacturing पे, physical asset creation पे, infrastructure पे, तो अभी जो ये manufacturing cycle, जो काफी दबी हुई थी पहले से, past में, जो इंडिया का अभी अच्छा वो returns नहीं आते थे manufacturing sector से, अभी उस पे focus है, so manufacturing, infrastructure, capacity creation, जो industrials, उसमें अभी जो make-in-India schemes चल रहे है, जो PLI पे चल रहे है, GST का भी अगर आप numbers देखोगे, काफी strong आपने, different corporate की different sectors है, जैसे की infrastructure, manufacturing, capital goods, काफी strong चल रहे है, so इन में long term view थे अपी bullish है, बट short term के लिए निवेश करने के लिए, valuations को जानना बहुत ज़रूरी है, अपना खुद का risk profile और valuations, उसके लिए expert advice लेना बहुत ज़रूरी है, जी बिल्कुल, बहुत धन्नेवाद, आपने बहुत अच्छे से समझाया, हमारे सभी दर्शकों को, ये आगे जाके जो है, क्या जो है momentum long term में pick up हो सकता है, और short run में उनको advice लेकर कैसे invest करना चाहिए, बहुत धन्नेवाद आपके समय के,